हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका मेरे चैनल माई व्यूटी टिप्स में तो इसमें आज हम आपको बताने वाले हैं बहेंकर से बहेंकर अगर आपके पेट में गैस बनती है पेट पूरी तरह से साफ नहीं हो पाता है यानि कि आप ट्वाइलेट चाते हैं लेकिन आपको लगता है मल बिल्कुल नहीं आया है, पेट पूरी तरह से साफ नहीं हुआ है जिसकी वज़े से हमारे पेट में अक्सर गैस बनती है पेट में कब्ज की शिकायत रहने लगती है तो ऐसे में आपको पेट को पूरी तरह साफ करने का आज मैं आपको रामबार तरीका बताने वाली हूँ जो बेहतरी डिप्स है जिसको फॉलो करके आप सिर्फ एक ही बार में आराम पा सकते हैं आदे घंटे में आपका पेट पूरी तरीके से साफ हो जाएगा तो आईए इसको जानते हैं किस तरीके से इस रेमेडी को तयार करना है और क्या-क्या इसमें हमें लेना है सबसे पहले तो आपको एक गिलास हलका गुल्मुना पानी ले लेना है आप हलका गुल्मुना पानी इसमें ले लीजिए उसके बाद में आपको लेना है इसमें केस्टर ओयल जिसको इंग्लिश में केस्टर ओयल बोलते हैं और ये आरंडी का तेल होता है आरंडी का तेल क्या करता है हमारे पेट को पूरी तरीके से साफ करता है तेजी से तो हमें इसमें आरंडी का तेर ले लेना है एक चमश के करीब ये आपको बड़ी ही आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा आप ला सकते हैं और इसको आपको एक ग्लास गुनुने पानी में डाल लेना है इसके बाद में आप इसको अच्छे से मिक्स कीजिए हमें एक चीज इसमें और लेनी है हमें लेना है इसमें नीबू यानि के लेमन तो आदे नीबू का रस भी हम इसमें डाल लेंगे नीबू भी बहुत तेजी के साथ हमारे पेट की सफाई करता है तो हम इसमें डाल लेंगे आदे नीबू का रस अब ये हमारा नुस्ख़ जो है देखिए बढ़िया से तयार हो गया है इसको पीने का तरीका भी हम आप लोगों को बता देते हैं ये इस तरीके से बन करके तयार है आपको इसको जब भी कभी भी आपके पेट में गैस हो अपच हो कब्स हो पेट अच्छी तरह से साफ ना हो तो आप इसको फटाफट से बनाएए और इसको पी लीजिए सिर्फ आदे घंटे के अंदर आपकी पेट की पूरी तरीके से सफाई हो जाएगी तो कैसा लगा आपको आज का हमारा ये टिप्स मिलते हैं नई वीडियो में